हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आपको मालूम है कि करोड़ों भारतीय फैंस का इंतजार खत्म हुआ। जी हाँ, यानी कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है। यह इंतजार जो कि महीनों से था, यह इंतजार जो यूं कहे तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 के बाद से था। ऐसे में आज की इस वीडियो में इस खबर को लेकर जानेंगे पूरी तफ्तीश से और जानेंगे और हर एक पहलू के बारे में कि जानेंगे किन खिलाड़ियों को इस टीम में शामिल किया गया और यह भी जानेंगे कि किन खिलाड़ियों को इस टीम में नहीं शामिल किया गया और उसके पीछे की वजह क्या थी और कुछ ऐसे पिक्स के बारे में जिसे लेकर कंट्रोवर्सी है। क्रिकेट फैंस का मानना है कि इन खिलाड़ियों को इस स्क्वाड में नहीं होना चाहिए। इसके अलावा हम आपको यह भी बताएंगे कुछ ऐसे युवा खिलाड़ी जो कि पहली बार आपको वर्ल्ड कप के स्क्वाड में दिखते हुए नजर आएंगे और कुछ बड़े खिलाड़ी जिसे नजरअंदाज कर दिया गया। तो इस वीडियो को आप पूरी जरूर देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहले बिना देरी किए हुए 2024 के लिए जो कि खेला जाएगा वेस्ट इंडीज और अमेरिका में, उसके लिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भारतीय टीम के स्क्वाड के बारे में जान लेते हैं कि bcci ने किसे शामिल किया है और किसे नज़रअंदाज किया है। इसमें शामिल है कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव एक बार फिर से आपको दिख सकते हैं जो कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बहुत बेहतरीन तरीके से बल्लेबाजी करते हुए देखे जाते हैं। एक बार फिर से आपको हार्दिक पांड्या नजर आएंगे। हार्दिक पांड्या को लेकर कंट्रोवर्सी भी है। कहा जा रहा है कि हार्दिक पांड्या जो कि पिछले कुछ समय से अच्छे लय में नहीं दिख रहे हैं, फिर भी bcci द्वारा इतनी हमदर्दी आखिर क्यों। इसके अलावा बहुत लंबे अंतराल के बाद, लगभग सत्रह महीने के बाद एक बार फिर आपको भारतीय टीम में ऋषभ पंत की एंट्री होने जा रही है बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज। ऋषभ पंत हाल में आईपीएल में अच्छे लय में नजर आ रहे हैं। अपनी टीम के लिए एक और कप्तानी में अच्छी कप्तानी कर रहे हैं, दूसरी ओर बल्लेबाजी से भी और विकेट कीपिंग से भी सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा है। ऐसे में भारतीय टीम के लिए यह बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा आपको अक्षर पटेल, युजवेंद्र चहल जिसे bcci बहुत समय से नज़रअंदाज करते आ रही थी, वह आपको टीम में दिखाई देंगे। इसके अलावा अर्शदीप सिंह भी टीम में बने हुए हैं। अर्शदीप सिंह ने पिछले बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस बाईस में भी खेला था, इस बार भी वो वह टीम में जगह बनाने में कामयाब हो गए हैं। इसके अलावा आपको रविंद्र जडेजा दिखेंगे, यशस्वी जायसवाल, संजू सैमसन जिसे लेकर ट्विटर में लगातार ट्रेंड किया जाता था। ऐसे में लगता है कि ट्विटर फैंस की ही bcci ने सुन ली और संजू सैमसन को वर्ल्ड कप में जगह दे दी गई। इसके अलावा शिवम दुबे, जिन्होंने हाल में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, चाहे वह आईपीएल हो चाहे इससे पहले टीम india के लिए हो, उन्होंने अच्छे तरीके से बल्लेबाजी की है और अच्छे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की है और इसका फल आखिरकार शिवम दुबे को मिला। बता दें कि शिवम दुबे भी टी ट्वेंटी टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। शिवम दुबे के अलावा जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव इस टीम में आपको दिखाई दे सकते हैं। इसके अलावा आपको रिजर्व प्लेयर के तौर पर शुभमन गिल दिखाई दे सकते हैं। शुभमन गिल पिछले कुछ समय से अच्छा प्रदर्शन करते हुए वैसे भी नहीं देखे जा रहे हैं, लेकिन जो चौंकाने वाला नाम है वह रिंकू सिंह का है। रिंकू सिंह टी ट्वेंटी फॉर्मेट में लगातार अच्छा प्रदर्शन करते हुए देखे जा रहे हैं। ऐसे में रिंकू सिंह को टॉप 15 के स्क्वाड में नहीं रखना यह समझ से परे है। इसके अलावा खलील अहमद जो कि रिजर्व प्लेयर के तौर पर शामिल हैं और आवेश खान। तो दोस्तों ये रही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए भारतीय क्रिकेट टीम की स्क्वाड। आपको कितनी अच्छी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही बताइएगा कि आप इस स्क्वाड में किन खिलाड़ियों को मिस कर रहे हैं और आपके हिसाब से किन खिलाड़ियों को इस स्क्वाड में होना चाहिए, यह आप जरूर बताइएगा। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि जिन खिलाड़ियों को लेकर चर्चाएं बनी हुई है कि इन खिलाड़ियों को इस स्क्वाड में शामिल किया जाना चाहिए, इसमें पहला और बड़ा नाम केएल राहुल का है। जी हाँ दोस्तों, केएल राहुल ने हाल में जिस तरह से बल्ले से रन बनाए हैं, उनका बल्ला जिस तरह से बोला है, एक वक्त पे उनका बल्ला खामोश था। जी हाँ, जब आप पिछले साल के पिछले दो साल पहले की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को देखें या फिर उस समय हुए एशिया कप को देखें तो आप पाएंगे कि केएल राहुल का बल्ला खामोश था, लेकिन लेकिन हाल में केएल राहुल का बल्ला बोला है, केएल राहुल का बल्ला जमकर बोला है। और चाहे वो आईपीएल हो और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए या टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के लिए भारतीय टीम के लिए रन्स बनाने की बात हो, केएल राहुल लगातार कंसिस्टेंसी के साथ रन बनाते हुए आए हैं। ऐसे में ऐसे सीनियर खिलाड़ी को इस तरह से बाहर कर देना किसी भी फैंस को नहीं पच रहा है, नहीं हजम हो रहा है। ऐसे लेकर आपकी क्या राय है, आपका क्या मानना है कि क्या केएल राहुल को इस तरह से भारतीय टीम से बाहर निकालना कितना सही है या कितना गलत, हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। इसके साथ ही एक बड़ा नाम रवि बिश्नोई का है। बता दें कि रवि बिश्नोई को भी भारतीय टीम में जगह नहीं दी गई। एक और नाम शुभमन गिल का है। जी हाँ, ओपनर के तौर पर जिस तरह शुभमन गिल ने कामयाबी पाई है, ऐसे में शुभमन गिल को एकदम से भारतीय टीम से कुछ मैचों में अच्छे प्रदर्शन नहीं करने के कारण निकाल देना, ये बड़ा ही हजम होने वाली बात नहीं है। एक और नाम रिंकू सिंह का है जो कि बेस्ट फिनिशर के तौर पर उभर कर सामने आए हैं। लोग उन्हें युवराज सिंह से कंपेयर करने लग गए थे। ऐसे में रिंकू सिंह को भी इस बार भारतीय टीम में जगह नहीं मिली है और उन्हें रिजर्व खिलाड़ी के तौर पर रखा गया है। इससे पहले कि हम जाने कुछ ऐसे खिलाड़ियों के बारे में जिसे लेकर कंट्रोवर्सी बनी हुई है और कुछ ऐसे नए खिलाड़ियों के बारे में जिससे मौके मिले हैं, इससे पहले हम 2022 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारतीय टीम के स्क्वाड को लेकर एक कंपेरिजन करते हैं और जानेंगे कि 2022 में जो स्क्वाड थी उससे कितना अलग और कितना अंतर है 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के भारतीय टीम के स्क्वाड में। कंपैरिजन में सबसे पहले हम आपको बता दें कि 2022 के जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था उसमें जो खिलाड़ी थे और जो 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खिलाड़ी हैं, पहले उन खिलाड़ियों के बारे में जान लेते हैं। तो बता दें कि 2022 के T twenty world cup squad में भारतीय टीम में रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, युजवेंद्र चहल और अर्शदीप सिंह यह वैसे खिलाड़ी हैं जो कि 2022 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के स्क्वाड में भारतीय टीम का हिस्सा थे। साथ ही साथ 2024 के T twenty world cup squad में भी भारतीय टीम का हिस्सा हैं। वहीं दूसरी ओर दीपक हुड्डा, केएल राहुल, दिनेश कार्तिक, भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद शमी, हर्षल पटेल, रविचंद्रन अश्विन। ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि 2022 में भारतीय टीम का हिस्सा तो थे, लेकिन 2024 में उन्हें भारतीय टीम से बाहर कर दिया गया है। और उनकी जगह में जिन नए खिलाड़ियों को भारतीय टीम के स्क्वाड में जगह मिली है 2024 के लिए, वह कुछ इस प्रकार है, जिसमें शामिल है रविंद्र जडेजा, यशस्वी जायसवाल, संजू सैमसन, शिवम दुबे, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव। यहाँ आपको बता दें कि रविंद्र जडेजा और जसप्रीत बुमराह दो ऐसे खिलाड़ी थे जो कि चोटिल हो गए थे और इस कारण से 2022 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम का हिस्सा नहीं थे। तो दोस्तों ये रही एक छोटी सी कंपैरिजन जिसमें हमने जाना कि 2022 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में और 2024 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के स्क्वाड में कितना अंतर है। इसके अलावा आप 2024 के भारतीय टीम के स्क्वाड को देखेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें हार्दिक पांड्या भी है। चूंकि बता दें कि हार्दिक पांड्या पिछले कुछ समय से न तो भारतीय टीम के लिए रन बनाते हुए नजर आ रहे हैं, न तो विकेट चटकाते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं आईपीएल में भी उनका बल्ला खामोश रहा है, कुछ अच्छा रन और अच्छे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हुए नहीं देखे जा रहे हैं, साथ ही विकेट भी चटकाते हुए नहीं देखे जा रहे हैं। ऐसे में उन्हें भारतीय टीम के स्क्वाड में शामिल करना फैंस के गले नहीं उतर रहा है। ऐसे में आपकी क्या राय है, भारतीय टीम में हार्दिक पांड्या को शामिल करना कितना उचित था या कितना अनुचित? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।